Hello everyone, welcome back to Vandana ki rasoi. तो आज Vandana ki rasoi में बनने जा रहा है macroni Sandwich, जो कि बच्चों का बहुत ही फेवरेट है। मैक्रोनी भी बच्चों की फेवरेट है और आज हम इसे ब्राउन ब्रेड से बना रहे हैं, तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप बॉइल्ड मैक्रोनी ली है। मैक्रोनी को मैंने 15 से 20 मिनट के लिए पानी में उबाल लिया था। अच्छे से इसको बॉईल किया है, इसको कच्चा नहीं रखा है। तो सैंडविच बनाने से पहले हम एक उसके लिए चटनी बनाएंगे, ग्रीन चटनी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से धनिया के पत्ते लिए हैं और यहाँ पर मैंने पुदीना लिया है, दो हरी मिर्ची है, थोड़ा सा लहसुन है और छोटा सा टुकड़ा एक अदरक का लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक जार ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे धनिया, साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे पुदीना। ये सारे पुदीने के पत्ते डाल दिए, हरी मिर्ची ऐड कर दी है, ये मैंने अदरक और लहसुन भी इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। और यहाँ पर मैंने हंग कर्ड ली है, कर्ड में से मैंने पानी बिल्कुल रिमूव कर दिया है और दो चम्मच भरकर इसमें कर्ड के डाल दिए हैं। तो चलिए इसको चला लेते हैं। तो ये देखिए, इसका कलर देखिए चटनी का कितना अच्छा आया है और ये चटनी हमारी सैंडविच वाली बनकर एकदम तैयार है। तो चलिए अब इसको हम साइड पे रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और इसमें सबसे पहले डाल रही हूँ मैक्रोनी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वेजीज। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्ची ऐड कर दी है, टमाटर ऐड कर रही हूँ। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़े से स्वीट कॉर्न। आप इसमें वेजेस अपने अकॉर्डिंग जो आप खाते हैं वो डाल सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं स्पाइसेस। सबसे पहले मैंने नमक डाल दिया, चिली फ्लेक्स ऐड कर दी, ओरिगेनो ऐड कर रही हूँ और साथ में ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मेयोनीज। तो दो बड़े चम्मच भरकर इसमें मेयोनीज के डाल दीजिए। ये मेयोनीज हमने ऐड कर दी है इसमें। इसको अच्छे से मिक्स कर लें अब। तो ये मैक्रोनी सैलेड भी हम इसको कह सकते हैं, मैक्रोनी सैलेड के रूप में भी आप इसको खा सकते हैं। तो चलिए अभी हमारा मिक्सचर जो है वो बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, छह ब्राउन ब्रेड लिए हैं, क्योंकि हम ट्रिपल लेयर सैंडविच बना रहे हैं तो इसीलिए तीन ब्रेड लगेंगे एक सैंडविच के लिए। तो एक ब्रेड ले लिया है और उसके ऊपर मैं लगा रही हूँ ग्रीन चटनी जो हमने अभी बनाई थी। ये हरी चटनी मैं इसके ऊपर लगा दूंगी। आप ये हरी चटनी किसी भी सैंडविच के साथ, किसी भी कोई भी आप रोल बनाते हैं, कोई भी कटलेट बनाते हैं, उसके साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो अब ये ग्रीन चटनी हमने लगा दी है और इस ब्रेड के ऊपर हम लगा देंगे ये मैक्रोनी सैलेड जो हमने अभी बनाया है। इस मैक्रोनी के मिक्सचर को अच्छे से इसके ऊपर फैला दें, कॉर्नर्स पे भी अच्छे से लगाएं ताकि हर बाइट में इसका टेस्ट आए। तो ये देखिए, ये सैलेड हमने इसके ऊपर लगा दिया है और अब हमने ले लिया है दूसरा ब्रेड और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे टोमेटो केचप।
तो इस ब्रेड के ऊपर हम टोमेटो केचप लगा देंगे। यहाँ पर मैंने ब्राउन ब्रेड यूज किए हैं, आप चाहे तो व्हाइट ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं। तो इसके ऊपर हमने टोमेटो केचप लगा ली है और अब यहाँ पर मैंने वेजेस ली हैं, प्याज है, टमाटर है और खीरा है, वो भी हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो ये सेकंड ब्रेड जो हमने रखा है उसके ऊपर लगा रहे हैं ये सब कुछ। तो अब इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, साथ में ही हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो। और अब ये जो हमारा लास्ट ब्रेड है इसके ऊपर हम लगाएंगे ये ग्रीन चटनी। तो ग्रीन चटनी जो है इसके ऊपर अच्छे से लगा लीजिए। तो ये ग्रीन चटनी हमने लगा ली है और अब इस ब्रेड को हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसे थोड़ा सा सेक लेंगे। तो यहाँ पर मैंने तवा रख लिया है और इसके ऊपर लगा रही हूँ मैं बटर और अब हम इसके ऊपर रख देंगे ये सैंडविच और इसको अब हम अच्छे से सेक लेंगे। सैंडविच को हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पर सेकेंगे और अब इसके ऊपर हम लगा देंगे बटर, हल्का सा प्रेस कर देंगे। और देखिए सैंडविच को सेकते हुए दो मिनट हो गए हैं, तो चलिए इसको टर्न कर लेते हैं और अब दूसरी साइड से भी इसको अच्छे से सेक लेंगे। हल्का सा प्रेस कर रही हूँ ताकि अंदर तक ये अच्छे से सेट हो जाए। तो लगता है दूसरी तरफ से भी हो गया है, तो चलिए टर्न कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, तो दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया है। चलिए प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब मैंने दूसरा सैंडविच भी तैयार कर लिया है, उसको भी ऐसे ही सेक लेंगे। बटर लगा लिया है, अच्छे से प्रेस करेंगे और दो मिनट के लिए अच्छे से सेकेंगे इसको। स्लो फ्लेम पर ही सेकना है। तो अब इस ब्रेड को दोनों तरफ से हम अच्छे से सेक लेंगे। तो मैंने दोनों तरफ से इसको अच्छे से सेक लिया है, तो ये ब्रेड भी हमारा बनकर एकदम तैयार है। तो चलिए इसे भी प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये सैंडविच हमारे बनकर एकदम तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब इसको कट कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर है और चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं। मैं इसको डायगोनल शेप में कट कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है अंदर से वाइट, रेड और ये ग्रीन का कॉम्बिनेशन, और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप भी इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में, तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video.